हेलो दोस्तों, exampreparation में एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है। मैं प्रियंका आप सभी के लिए uppsc roaro 2023 की एग्ज़ाम के लिए कंप्लीट प्रिपरेशन करा रही हूँ इस चैनल पर, जहाँ पर आप जीएस के साथ साथ क्वेश्चन पेपर्स भी देख रहे हैं और उसके साथ साथ आप हिंदी की प्रिपरेशन भी कर पा रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूँ, अगर आप समीक्षा अधिकारी और सहायक समीक्षा अधिकारी के लिए कंप्लीट प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो ज्वाइन कीजिए study for civil services का पेड कोर्स, जो कि नया पेड कोर्स लॉन्च हुआ है। आप उसे ज्वाइन करके हिंदी और जीएस दोनों की कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हैं। उसके लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। अदरवाइज़ आपको गूगल प्ले स्टोर में जाना है और study for civil services search कीजिए, वहाँ पर आपको यह ऐप मिल जाएगा और उस पर सारे कोर्स अवेलेबल हैं। तो ये हो गई आपके कोर्स के बारे में जानकारी। आज हम लोग साइंस की सीरीज़ आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। साइंस में हम लोगों ने पिछली क्लास में विटामिन्स, उनके सोर्सेज और डेफिशिएंसी पढ़ी थी। आज हम लोग नया टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं साइंस में, उसको कंप्लीट करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है मेजर डेफिशिएंसी डिजीजेस। अब ह्यूमन बॉडी में अगर कोई डिफिशियंसी हो जाती है किसी एलिमेंट की, तो कौन-कौन सी डिजीज़, कौन-कौन से रोग होते हैं, उनके बारे में आज हमें पढ़ना है। स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए अनीमिया। अनीमिया में क्या होता है, खून की कमी हो जाती है, ब्लड कम हो जाता है बॉडी में। और ये किसकी डेफिशिएंसी से होगा, तो आयरन, मतलब लौह तत्व की कमी से क्या होगा, बॉडी में एनीमिया हो जाता है, खून की कमी हो जाती है। सेकंड है स्कर्वी। स्कर्वी हम लोगों ने विटामिन वाले पोर्शन में भी पढ़ा हुआ है। और जब विटामिन सी की कमी होती है तो गम से ब्लीडिंग होने लगती है, वीक हो जाते हैं गम्स, तो उस वो किसकी कमी से होगा, विटामिन सी की डेफिशिएंसी से। अब बात करते हैं ग्वाइटर की। इसको घेंघा रोग बोलते हैं, गले में स्वेलिंग आ जाती है, आपने बहुत लोगों को देखा होगा ऐसा। तो जो गोइटर है वो आयोडीन की कमी से होता है, तभी बोलते हैं ना कि नमक आयोडीन वाला लेना चाहिए, तो ध्यान दीजिए आप लोग। आयोडीन क्या है कि गोइटर से रिलेटेड है, अगर इसकी डिफिशियंसी हो गई तो गोइटर हो जाता है। नेक्स्ट है marasmus. Lack of all sources of energy including protein due to long term fasting. अब मैरास्मस ऐसा रोग है जब एनर्जी कम होती है बॉडी में रह रहा हो तो क्या होगा, कार्बोहाइड्रेट भी नहीं रहेगा, मतलब एनर्जी कैसे ख़त्म होगी, धीरे धीरे कार्बोहाइड्रेट खत्म होगा, फिर फैट लॉस होगा, प्रोटीन भी कम होगा, तो बॉडी क्या होगी, ग्रोथ भी नहीं कर पाएगी, तो क्या होगा। अब बात करते हैं क्वाशियोरकर की। ये एक तरह की डिजीज़ है जो कि प्रोटीन की डेफिशिएंसी से होता है। बॉडी में अगर प्रोटीन की कमी होती है तो क्या होता है, क्वाशियोरकर जैसे भुखमरी या ऐसे रोग नहीं होता है कि बच्चों में पेट बाहर निकल आता है, दुबले पतले हो जाते हैं, कुछ ऐसा ही है क्वाशियोरकर। नेक्स्ट है विटामिन डी, ये, आ, की कमी से रिकेट्स हो जाता है बच्चों में, ठीक है, विटामिन डी की कमी से। फिर है mad cow disease of cattle, ये होता है due to a protein called prions की कमी से ऐसा होता है।
इंसुलिन की कमी से, अगर इंसुलिन की डेफिशिएंसी होगी तो डायबिटीज़ हो जाएगी, शुगर बैलेंस नहीं होगा, मीन्स कार्बोहाइड्रेट जो है, ठीक है, ग्लूकोज बैलेंस नहीं होगा बॉडी में तो क्या हो जाएगा, डायबिटीज़ होगी। ज़ीरोप्थैल्मिया हो जाता है विटामिन ए की कमी से। इसमें क्या होता है कि जो आई के साइड साइड में आप देखेंगे ड्राइनेस होने लगती है, ये क्यों होगी, विटामिन ए की डेफिशिएंसी से। बेरी बेरी है, हम लोगों ने विटामिन में डिस्कस किया था कि विटामिन बी की डेफिशिएंसी से बेरी बेरी होगा और विटामिन सी की डेफिशिएंसी से स्कर्वी होगा। अगर विटामिन डी की डेफिशिएंसी है, कमी है, तो रिकेट्स और ऑस्टियोमलेशिया दोनों होते हैं। ऑस्टियोमलेशिया में क्या है, क्या होता है कि यहाँ पर बोन्स जो होती हैं वो बहुत वीक होने लगती हैं, और रिकेट्स क्या चिल्ड्रन में होता है विटामिन डी की डेफिशिएंसी से। अब बात करते हैं हीमोरेज की। हीमोरेज में क्या है, ये हीमोरेजिक जो डिजीज़ होती है विटामिन के की जब कमी होती है तो क्या होगा, हीमोरेज हो जाएगा। और ज़ीरोप्थैल्मिया अभी मैंने आपको बताया कि ड्राइनेस हो जाती है आई के कॉर्निया साइड पे, क्यों होगा, विटामिन ए की डेफिशिएंसी। और विटामिन ए की डेफिशिएंसी से निक्टालोपिया भी होता है। इसमें क्या होता है, कॉमन नाइट ब्लाइंडनेस, रात को दिखना बंद हो जाता है, या फिर इसको कॉमन लैंग्वेज में रतौंधी भी बोलते हैं कि रात के वक्त दिखना बंद होने लगता है। क्यों होगा, विटामिन ए की डेफिशिएंसी से। इनके सोर्सेज मैंने आपको बताए हुए हैं, विटामिन ए सारी विटामिन्स मैंने कंप्लीट करा दी हैं, उनके साथ साथ क्या किया है, उनके साइंटिफिक नेम, सोर्सेज और बाकी चीज़ें कंप्लीट करा दी हैं। तो एक बार फिर से रिवाइज़ कर लीजिए। अनीमिया होगा आयरन की डेफिशिएंसी से, स्कर्वी होगा विटामिन सी, ग्वाइटर होगा आयोडीन की कमी से, मेराजमस होगा lack of all sources of energy, चाहे वो प्रोटीन हो या फिर लॉन्ग टाइम फास्टिंग की गई है तो। क्वाशियोरकर क्यों होगा, प्रोटीन डेफिशिएंसी से। रिकेट्स होगा विटामिन डी की कमी से। Mad cow disease of cattle जो है वो प्रोटीन की कमी से, जिनको प्रियॉन्स बोलते हैं। डायबिटीज़ होगा इंसुलिन की डेफिशिएंसी से, और ज़ीरोप्थैल्मिया हो रहा है विटामिन ए की वजह से अगर उसकी डिफिशियंसी है। बेरी बेरी में भी विटामिन बी की डिफिशियंसी होगी, स्कर्वी में विटामिन सी, रिकेट्स होगा विटामिन डी की वजह से, और ऑस्टियोमलेशिया भी। हीमोरेजिक जो डिजीज़ है विटामिन के की डिफिशियंसी से, और ज़ीरोप्थैल्मिया जो होगा वो ड्राइनेस ऑफ आई कॉर्निया होगी, वो भी विटामिन ए की कमी से, और विटामिन ए की कमी से निक्टालोपिया भी होगा, रतौंधी जिसको बोले, रात के समय दिखना बंद हो जाएगा। तो ये कुछ मेजर डिजीजेज हैं जो आपसे पूछी जाती हैं, साइंस के क्वेश्चंस हैं, कॉमन क्वेश्चंस हैं, जो हर बार मैच द फॉलोइंग में या नॉर्मली आपसे पूछ ले जाते हैं। हर एग्जाम में लगभग साइंस के ऐसे प्रश्न बनते हैं। आपको ये टॉपिक हर बार प्रिपेयर करके रखने हैं अपने एग्जाम के लिए, वो चाहे आर ओ आर ओ का एग्जाम हो या फिर यू पी पी सी एस का आप एग्जाम देने जा रहे हो, उनमें भी ये प्रश्न साइंस के वही क्वेश्चन बार बार पूछे जाते हैं। तो आर ओ आर ओ की अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये जो वीडियोज़ आ रहे हैं इनको बिल्कुल भी मिस ना करें। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको अदर नोटिफिकेशन भी मिलते रहेंगे और आप अपनी प्रिपरेशन और बेहतर करते रहेंगे। तो ऐसे ही और टॉपिक के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।